नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 13 अगस्त 2022। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं Explained page से। फर्स्ट आर्टिकल है इंडियाज़ NATO Engagements. देखो, इंडियन एक्सप्रेस के द्वारा एक रिपोर्ट रिलीज़ की गई जिसमें ये था कि न्यू दिल्ली ने नेटो के साथ में बातचीत करनी शुरू कर दी और फर्स्ट पॉलिटिकल डायलॉग हुआ था दिसंबर 12 2019 को, पर वो अभी तक रिलीज़ नहीं हुई थी रिपोर्ट, पर अभी ये रिलीज़ कर दी गई है। सबसे पहला सवाल है नेटो क्या है? नेटो एक नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है, फुल फॉर्म ये हो गई। ये पॉलिटिकल और मिलिट्री अलायंस है जिसमें 28 कंट्रीज़ तो हैं यूरोप के और दो कंट्रीज़ हैं कनाडा के, ठीक है, US and I mean North America के, यूएस और कनाडा। ये स्टैब्लिश हुआ था 1949 में, जिसमें यूएस कनाडा ये दो कंट्रीज़ लीड करने वाले थे, बाकी जो वेस्टर्न यूरोपियन नेशंस थे वो साथ में आए। टारगेट क्या था? यूएसएसआर की बढ़ती हुई जो इफ़ेक्ट थी, जो इन्फ्लुएंस था, उसको काउंटर करना। यूएसए ने अपनी तरफ से ये पीस टाइम मिलिट्री अलायंस पहली बार क्रिएट किया था जो कि वेस्टर्न हेमिस्फीयर के बाहर तक जा रहा था। कुल मिलाकर के अगर देखा जाए तो वेस्टर्न हेमिस्फीयर का हो गया कि अटलांटिक ओशन जो है, ठीक है, इसमें आप देखोगे लंदन वाला जो एरिया है वहाँ से बिल्कुल क्रॉस होते हुए ये जाता है, मेन जो है ग्रीनविच मीन टाइम जो है लॉन्गिट्यूड, ठीक है, उससे वेस्ट की तरफ वेस्टर्न हेमिस्फीयर, ईस्ट की तरफ ईस्टर्न हेमिस्फीयर। तो ऐसे में इसके भी ईस्ट में मेंबरशिप इसकी इंश्योर हो पाई थी नेटो के जो मेंबर्स हैं। हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स बेल्जियम में। अभी नेटो के करंट 30 मेंबर हैं। हेडक्वार्टर जो है वो बताई दिया। इसके अलावा अलाइड कमांड ऑपरेटर, इसका हेडक्वार्टर भी कहाँ पर है? वो ही बेल्जियम में ही है, मोन्स में। ओके, तो इस तरीके से कुल मिलाकर के बात क्या है कि यूएसएसआर का इन्फ्लुएंस, कम्युनिस्ट रिजीम का जो इन्फ्लुएंस बढ़ता चला जा रहा था, उसको काउंटर करने के लिए नेटो स्टैब्लिश किया गया था अमेरिका की लीडरशिप में। ये मैप पे आप देख सकते हो ग्रीनविच मीन टाइम जो है वो इधर से यूँ पास होती है, वन सेकेंड, ऐसा कुछ है पास होने का, ठीक है, या थोड़ा सा ईस्ट में हो सकता है। तो ये कंट्रीज़ भी इसके मेंबर हैं, Norway, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, check, Slovakia, Hungary, Slovenia, Croatia, France, Spain, Portugal, Netherlands, Belgium, UK है ही, जर्मनी आ गया, इटली आ गया, क्रोएशिया बताई दिया, Romania, Bulgaria, Greece, Albania, Montenegro, इसके अलावा टर्की, और उधर से आप जानते ही हो दो कंट्रीज़ कनाडा और यूएस, ये मिल करके और ये ग्रुप बनाते हैं। मेन जो था टारगेट वो यूएसएसआर के इन्फ्लुएंस को काउंटर करना।
ठीक है, ये जो कंट्रीज़ है ना, एस्टोनिया, लिथुआनिया, पोलैंड, चेक, ये सारे कंट्रीज़ किसके इन्फ्लुएंस में थे? कोल्ड वॉर से पहले यूएसएसआर के इन्फ्लुएंस में, यहाँ तक था। तो इसके कम्युनिस्ट रिजीम को और इधर ज़्यादा ना बढ़ने दिया जाए, उसको काउंटर करने के लिए नेटो स्टैब्लिश किया था। पर आज आप देखो जब से यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हुआ है, यहाँ तक नेटो पहुँच गया है। इधर फिनलैंड और स्वीडन ने भी अपनी तरफ से मेंबरशिप के लिए अप्लाई कर दिया है। पहले टर्की थोड़े रोड़े कर रहा था, पर अप्रूवल मिल चुका है। और यूक्रेन ने भी नेटो को और यूरोपियन यूनियन को ज्वाइन करने की बात की थी, तभी आज यूक्रेन पे अटैक भी कर दिया रशिया ने। क्यों? क्योंकि वही चीज़ कि पहले यूएसएसआर को काउंटर करने का टारगेट था, अब रशिया को काउंटर करने का टारगेट हो गया है नेटो का। तो इस तरीके से ऑब्जेक्शन चलते रहते हैं। इसमें आपको थोड़ा ढंग से देख लेना, आप आगे चलते हैं। इसके बाद बात आती है कि नेटो किस प्रिंसिपल पे काम करता है। ये देखो, कलेक्टिव डिफेंस के प्रिंसिपल पे काम करता है। इसका मतलब कि जितने भी नेटो मेंबर्स हैं, उन नेटो मेंबर्स में से किसी एक पर भी अटैक होता है या किसी किन्हीं दो चार कंट्रीज़ पे एक साथ अटैक होता है, तो ये जो नेटो के सारे मेंबर्स हैं ना, वो एक साथ लड़ाई करेंगे, एक साथ डिफेंड करेंगे उन कंट्रीज़ को। ये नेटो के लिए जो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी है उसके आर्टिकल फाइव में मेंशन्ड चीज़ है। तो ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसका एग्जांपल अगर बताऊं मैं छोटा सा, तो छोटा सा तो क्या, वैसे बड़ा सा एग्जांपल है ये। नाइन इलेवन अटैक जब हुआ था वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में यूएसए में, तो उसके बाद में नेटो की फोर्सेस ने लड़ाई ओपन कर दी थी तालिब इसके अलकायदा के खिलाफ में। ठीक है, शुरुआत कैसे होती है? देखो, वर्ल्ड वॉर सेकंड ख़त्म हो जाता है, उसके बाद में आपको ये तो पता ही है कि सबसे ज़्यादा बर्बादी यूरोपियन कॉन्टिनेंट की हुई थी। तो इस केस में इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा बर्बाद हुए हुए कंट्रीज़ को रिवाइवल देने के लिए यूएसए ने एक प्लान बनाया जिसको नाम दिया गया था द यूरोपियन रिकवरी प्लान, जिसका नाम था मार्शल प्लान। अब वो मार्शल प्लान को यूएसएसआर तक भी पहुंचाया गया था, क्योंकि लड़ाई का डेंट तो यूएसएसआर में भी पहुंचा ही था, लड़ाई में था उस टाइम पे पार्टिसिपेशन में। पर वही चीज़ है कि यूएसएसआर ने मना कर दिया कि हम तो इसमें बिल्कुल भी नहीं आने वाले हैं। और दूसरी तरफ यूएसएसआर अपनी खुद की पकड़ बनाने की कोशिश कर रहा था, यूएसएसआर वेस्टवर्ड एक्सपेंड करता चला जा रहा था। तो एक तरफ तो यूरोप को इकोनॉमिकली इंटीग्रेट करना था, दूसरी तरफ यूएसएसआर के कम्युनिस्ट रिजीम का इन्फ्लुएंस था उसको काउंटर करना था। इन चीज़ों को लेकर के नेटो की शुरुआत हो जाती है एक आइडिया के तौर पे। फिर 1946 से 49 के बीच में ग्रीक में ग्रीस में सिविल वॉर शुरू हो जाता है, जिसमें यूएस और यूके दोनों ने मिलकर के इस तरीके से काम किया कि सोवियत यूनियन अपनी इन्फ्लुएंस वहाँ पे बढ़ाना चाह रहा था, कम्युनिस्ट रिजीम को वहाँ पे स्टैब्लिश करना चाह रहा था। तो यूके और यूएस ने मिलकर के डिसाइड किया कि हमें यहाँ पर कैसे भी किसी भी हाल में कम्युनिस्ट रिजीम नहीं आने देना है। सेम चीज़ टर्की में होने लग गई थी। अब टर्की पे तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी कि ब्लैक सी के थ्रू ब्लैक सी के थ्रू अगर आप देखो तो कनेक्टिविटी दो वाटर स्ट्रेट्स के थ्रू मिलती है। अगर मेडिटेरेनियन सी में देखें, एक तो बॉस्फोरस, एक थी डार्डेनलिस स्ट्रेट। अब इन दोनों स्ट्रेट पर किसकी पकड़ है? टर्की की। अब अगर टर्की पे यूएसएसआर का इन्फ्लुएंस फिक्स हो जाता तो इसका मतलब यूएसएसआर ब्लैक सी के ऊपर रूल करता। आज के टाइम पर भी तो यही सीन हो रहा है ना, पर वो बात अलग है कि टर्की नेटो का मेंबर है तो कहीं ना कहीं टर्की थोड़ा सा बैलेंस रोल प्ले करने की कोशिश करता है रशिया और उधर दूसरी तरफ आप देखते हो यूएसए, ठीक है। पर फिर भी आज आप देखो कि यूक्रेन से जो ग्रेन शिप्स पास हुए हैं वो किससे हुए हैं? इन दोनों स्ट्रेट से हुए हैं। दोनों स्ट्रेट्स की लोकेशन अगर देखें, यहाँ पर आप नज़र डाल सकते हो, ये है टर्की, एक तो ये है और एक ये हो गया, ठीक है। तो यहाँ से ब्लैक सी से कुछ भी ट्रांसपोर्ट करना हो तो इसके थ्रू तो जाना ही पड़ेगा। और ब्लैक सी पे जिसकी पकड़ है वो देख लो यहाँ पर बहुत हद तक अच्छा खासा ट्रेड कर लेता है। और रशिया के लिए ब्लैक सी से बढ़िया कोई ऑप्शन है नहीं ट्रेड को प्रमोट करने के लिए। तो उस टाइम पे तो यूएसएसआर था, तो यूएसएसआर टर्की पर भी अपनी पकड़ बनाना चाहता था, ग्रीस पर भी बनाना चाहता था, क्योंकि अल्टीमेटली यहाँ से सेफली इनके शिप्स निकल निकल सकते थे। ये अपने आप में एक ट्रेड का भी पॉइंट था और इन्फ्लुएंस का तो था ही डेमोक्रेसी और कम्युनिस्ट रिजीम के बीच में जो कंपटीशन था। तो कुल मिलाकर के यूके और यूएसए ने डिसाइड किया कि ग्रीस और टर्की पर इन्फ्लुएंस नहीं आना चाहिए यूएसएसआर का। तो इन दोनों को साथ में लेने के लिए डिसाइड ये हुआ कि हमें कुछ ना कुछ बड़ा करने की ज़रूरत है। आज के टाइम पे जो चेक चेक रिपब्लिक और स्लोवाकिया जो अभी हमने मैप पे देखे थे, ये मिलकर के चेकोस्लोवाकिया करके कंट्री बनाते थे। वहाँ पर कम्युनिस्ट रिजीम आ चुका था। ईस्ट जर्मनी जो था, जर्मनी के दो पार्ट्स थे, ईस्ट और वेस्ट। ईस्ट जर्मनी था यूएसएसआर की तरफ, वेस्ट जर्मनी था वेस्ट की तरफ। इसका मतलब इनकी यूके, फ्रांस, यूएस इनकी तरफ। तो इसको लेकर के भी इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट था। कुल मिलाकर के डिस्टर्बेंस का माहौल बहुत ज़्यादा बन गया था। इसके अलावा एक यूरोपियन अमेरिकन यूरोपियन अलायंस जो थी वो बननी इनएविटेबल हो गई थी यूएसएसआर को काउंटर करने के लिए। तो इसमें शुरुआत होती है मार्च 1948 में, जब UK, France, Belgium, Netherlands, Luxembourg इन कंट्रीज़ ने मिलकर के एक ट्रीटी साइन की जिसका नाम था the Brussels treaty of collective defence. फिर कुछ महीनों बाद में यूएस की कांग्रेस ने भी अपनी तरफ से एक रेजोल्यूशन पारित किया और उस रेजोल्यूशन का नाम क्या था? वेंडेनबर्ग। इस वेंडेनबर्ग रेजोल्यूशन के बेसिस पे क्या था कि यूएसए के प्रेसिडेंट जो हैं वो यूनाइटेड चार्टर के चलते यूनाइटेड चार्टर के चलते यूएसएसआर को काउंटर नहीं कर सकता। कैसे नहीं कर सकता? क्योंकि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में तो यूएसएसआर को भी वीटो दिया हुआ है और यूएसए को भी वीटो दिया हुआ है। तो बोला दोनों यूएसए कभी भी यूएसएसआर को काउंटर करने के लिए कोई मोशन लाएगा तो यूएसएसआर यूएसए के उस मोशन को वहीं पे ख़त्म कर देगा। तो इसके लिए इन्होंने यूएन के चार्टर के बाहर कोई रास्ता निकालने की कोशिश की और वह रास्ता क्या था? 1948 का ये जो Brussels treaty of collective defence था ना, इसी को एक्सप्लोर करने का एक रास्ता यहाँ पे सोचा गया।
तो ऐसे में ब्रुसेल्स ट्रीटी को साइन करने वाले जो कंट्रीज़ थे उनमें और ज़्यादा एक्सपेंशन होता है। और नॉर्थ अटलांटिक, अटलांटिक ओशन के नॉर्दर्न रीजन की बात करें तो उससे अपनी कोस्टल लाइन शेयर करने वाले कंट्रीज़ के साथ में यूएसए ने अपनी एंगेजमेंट बढ़ाई, जिनमें Canada, Iceland, Denmark, Norway, I, Ireland, Portugal, in countries को साथ में लिया और फिर उसके बाद में अपना एक एग्रीमेंट स्टार्ट किया। और फाइनल जो ट्रीटी है वो साइन होती है वॉशिंगटन डीसी, जो कि अमेरिका की कैपिटल है, वहाँ पर फोर्थ ऑफ अप्रैल 1949 को, जिसमें उस टाइम पे 12 सिग्नेटरीज थे शुरुआत में, जिसमें US, UK, Canada, France, Denmark, Belgium, Norway, Portugal, Netherlands, Italy, Iceland, Luxembourg, ये 12 कंट्रीज़ थे। और फिर टाइम बीतने के साथ साथ में आज आपको पता है 28 तो यूरोपियन कंट्रीज़ हो चुके हैं और 2 नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज़ हो गए। ऐसे 30 कंट्रीज़ का ये मेंबरशिप के तौर पे नेटो बन चुका है। फिर बात आती है कि नेटो के साथ में India के एंगेजमेंट, क्या ये नई बात है? देखो, अगर पिछले कुछ सालों की बात करें तो कुछ स्कॉलर्स ने, जिनमें एक का नाम है डेविड स्कॉट, ये school of social science Brunel university UK, इन्होंने एक पेपर रिलीज़ किया था नेटो एंड India. तो इन, इनकी तरफ से ये कह दिया था कि अभी फ़िलहाल अगर कुछ समय की बात करें, एक तो हम बात करें जब वर्ल्ड वॉर्स ख़त्म हुए थे उसके बाद की, एक कोल्ड वॉर के बाद की, तो कोल्ड वॉर के बाद के 10 साल जो थे 1990 से लेकर के दो हज़ार एक, उन्नीस, नाइनटीन, अ, नाइनटीन नाइन्टी वन से लेकर के और 2001 तक, बोले India और नेटो के बीच में अब धीरे धीरे एंगेजमेंट बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। तो ये इन्होंने अपनी तरफ से अपने पेपर में डेविड स्कॉट ने पहले ही बता दिया था। और साथ में ये भी था कि नेटो जो है वो भी अब मेडिटेरेनियन सी से थोड़ा ईस्टवर्ड मूव करना चाहता है, जैसे हमने अभी मैप देखा उससे भी ज़्यादा एक्सटेंड करना चाहता है। तो नेटो तो जाना चाह रहा था ईस्टवर्ड, और India ने भी अपनी एक्सटेंडेड नेबरहुड पॉलिसी के बेसिस पे साउथ एशियन सब कॉन्टिनेंट से बाहर निकलते हुए वेस्ट की तरफ मूव करने की कोशिश की, तो ओवरलैपिंग आएगी कि नहीं। आज अगर हम आई टू you to की बात करते हैं तो आई टू you to जो है वो कहीं ना कहीं एक एंगेजमेंट ही तो है, सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी आगे एक्सपेंशन मिलेगा उसको डेफिनेटली, अगर कोई इशू आता है उन चारों कंट्रीज़ के बीच में, Israel, India, United States of America और यूएई, इनके बीच में। इसके अलावा अफगानिस्तान की बात कर लो, वहाँ पर भी अच्छी खासी एंगेजमेंट, India ने भी अपना इन्वेस्टमेंट अच्छा खासा किया और वहाँ पर यूएसए जब तक प्रेजेंट था तब तक India का बोलबाला रहा, और जैसे विड्रॉ किया तो थोड़ा सा डाउट आ गया। इसके अलावा चाइना के साथ में हमारे रिलेशनशिप कैसी क्या चल रही है आपको पता है, तो उसमें भी नेटो के साथ एंगेज करना हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखो बात ये चल रही है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की जो कांग्रेस है, वहाँ की पार्लियामेंट, उसके हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में एक इंडिविजुअल है जिनका नाम है रो खन्ना, जो कि इंडियन ओरिजिन से ही बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो उन्होंने अपनी तरफ से सजेशन दिया कि India को नेटो प्लस कंट्रीज़ के तौर पे हमें, नेटो प्लस कंट्री के तौर पे हमें एंगेज करना चाहिए। अभी तक नेटो प्लस में पांच कंट्रीज हैं, छठा कंट्री India हो जाए तो ठीक रहेगा। और आप देखो रो खन्ना के द्वारा एक एक्ट इंट्रोड्यूस किया जाता है, आई I mean mean, एक प्रपोजल दिया जाता है नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट, ठीक है, जुलाई चौदह, अभी इसी जुलाई 2022 की बात है। और ये प्रपोजल में क्या था कि India और यूएसए की डिफेंस टाइज को हमें राइज करना चाहिए। तो उस पर फिर वोट भी हुआ और अप्रूवल मिल गया यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के द्वारा। तो कुल मिलाकर के आप ये देख सकते हो कि लगातार एंगेजमेंट बढ़ती चली जा रही है। इसके आगे बात करें तो नेटो देखो चाइना और पाकिस्तान के साथ पहले एंगेज कर चुका है, ठीक है, और एंगेजमेंट इनकी बायलैटरल लेवल पे रह चुकी है। तो उस चीज़ को भी हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें भी कहीं ना कहीं हमें सेंसिटिविटीज़ को समझना होगा, क्योंकि India तो आज नेटो के साथ एंगेज कर रहा है, पर कोल्ड वॉर पीरियड पे तो पाकिस्तान का एंगेजमेंट पूरा था नेटो के साथ में। तो एक तो ये है। दूसरी चीज़, यूरोपियन कंट्रीज़ में अगर देखें तो फ्रांस के साथ में तो हमारे रिलेशनशिप है बहुत गहरे, अच्छे हैं, ठीक है। बाकी दूसरे कंट्रीज़ के साथ में हमारे रिलेशनशिप इतनी अच्छी नहीं है जो कि फ्रांस के साथ हम कंपेयर भी कर सकें। तो ये दो इश्यूज़ हैं जो कि एक तरीके से एड्रेस करने वाली बात है, ठीक है, नेटो के साथ में अगर हम एंगेज करते हैं। फिर आगे एक्सपर्ट्स का क्या कहना है कि देखो कोविड नाइन्टीन की वजह से वैसे तो सेकंड राउंड की बातचीत होने वाली थी 2020 में ही, पर कोविड की वजह से डिले हो गया, ये सारी चीज़ें बताई जा रही है, ठीक है। तो फिलहाल हमें जो देखना था वो यही था मेन। तो नेटो का, नेटो की तरफ से एक डेलीगेशन है बटीना कैडनबैक के द्वारा, जो assistant secretary general for political affair and security policy है, वो उन्होंने भी अपनी तरफ से अपनी विलिंग दिखाई है, विल आ, मतलब कीननेस दिखाई है कि हमें India के साथ एंगेज करना चाहिए। तो देखने वाली बात है, दोनों तरफ से एंगेजमेंट बढ़ाने की बातचीत हो रही है। तो अगर बढ़ता है तो आज की जो सिचुएशन है उसके हिसाब से नेटो हमारे लिए कुछ ना कुछ बेनिफिशियल हो सकता है। हाँ, इसका मतलब ये नहीं है कि हंड्रेड परसेंट बेनिफिट होगा, कुछ जगह ऐसी भी होगी जहाँ पर India के लिए प्रेशर वाली सिचुएशन भी बनेगी, तो उसको सोच के ही हमें आगे एंगेज करने की ज़रूरत है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है Chronic Fatigue Syndrome. देखो कल की न्यूज़ थी ये, हाईलाइट मैंने कर दी थी कि बेंगलुरु की एक विमेन ने दिल्ली हाई कोर्ट में एक पिटिशन लगाई, क्या कि उसका एक दोस्त है नोएडा में जो कि Chronic Fatigue Syndrome से पीड़ित है, और वो बंदा यूरोप में जाकर के फिजिशियन असिस्टेड यूथेनेशिया लेना चाहता है। मतलब कुछ दवाइयाँ लेगा डॉक्टर से और जिससे कि वो सुसाइड कर लेगा, डॉक्टर की हेल्प से सुसाइड करने को यूथेनेशिया बोलते हैं। तो उसको रोकने के लिए ये बोला गया इस लेडी के द्वारा दिल्ली हाई कोर्ट में कि उसको आप यूरोप जाने से रोक दो, नहीं तो वो फिर वहाँ पर यूथेनेशिया लेगा और उसकी डेथ हो जाएगी, तो इसकी फैमिली वाले बहुत ज़्यादा प्रेशर में आ जाएंगे। तो ऐसे में इस पिटीशन के चलते ही अपने आप में इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आता है इस बीमारी के बारे में जानने के लिए। पिटीशन में तो सीधी सी बात है, क्योंकि कारण क्या है इसमें, ये जो बीमारी है इस बीमारी में एक तो बंदे की खुद की एनर्जी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, मतलब घर में ही दो चार कदम चल ले तो थकान हो जाती है, बेड पे ही पड़े रहो, सोचने की क्षमता नहीं है। देखो सिम्टम्स क्या है, सोचने की, सोचने में भी जोर आता है, इतनी बुरी हाल हो जाते हैं, नींद नहीं आती है, मेमोरी बिल्कुल डाउन, कंसंट्रेशन बिल्कुल डाउन, डिजीनेस, लाइट हेडेडनेस, यूँ लगता है जैसे कि हल्का हल्का सर हो रहा है, कभी सर दर्द हो रही है, मसल पेन हो गया, जॉइंट पेन हो गया, फ्लू लाइक सिम्टम्स, बुखार हो गई है, छींकें आ रही है, मतलब एकदम लेथार्जिक हो जाता है ना आदमी, एकदम ढीला ढाला, वो हाल हो गया। तो इसमें बोला जीने की एक स्कोप ही नहीं रहता। और 2014 से पीड़ित है ये बंदा, तो बोला पिछले आठ सालों में सिचुएशन और ज़्यादा डिटेरियोरेट हो गई। तो ऐसी परिस्थितियों में हमारे India में तो देखो लीगल यूथेनेशिया का सिस्टम अवेलेबल है नहीं, और अगर यूथेनेशिया के कॉन्सेप्ट को समझना है तो ऋतिक रोशन की एक मूवी आई हुई है गुजारिश, वो देखना है, ऐश्वर्या और ऋतिक रोशन की, उसमें पूरा डिटेल में बताया हुआ यूथेनेशिया है क्या, पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको। तो ऐसे में हमारे यहाँ पर लीगली अलाउड नहीं है, राइट। तो वो जो चीज़ है उसके चलते ये जाना चाह रहा था। अब देखो इस बीमारी के बारे में थोड़ा जानते हैं हम डिटेल में। वैसे इस बीमारी को दूसरा जो साइंटिफिक नेम है या टेक्निकल नेम है वो है माइलेजिक एनसेफेलोमाइलिटिस, माइलिटिस, ठीक है, M E C F S बोलते हैं, या फिर इसको Chronic Fatigue, Fatigue Syndrome, मतलब लगातार थकान महसूस होना इस तरीके से, ठीक है। इसमें क्या होता है, नर्व सिस्टम होता है उस पर इफेक्ट आता है, ठीक है, और वो किसी वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है। कारण क्या है ये देखो, अभी तक तो पता नहीं पड़ा है कि ये बीमारी होती क्यों है, पर यह बताया जाता है कि कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, कोई वायरल इन्फेक्शन हो, या फिर बॉडी में हार्मोनल इम्बैलेंसेज हो जाते हैं, या फिर कोई जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन, मतलब जीन्स में कोई म्यूटेशन आ जाता है ड्रास्टिक, तो इसकी वजह से ये बीमारी प्रॉब्लम का कारण बन जाती है। अभी तक जो है डॉक्टर्स के पास में टेस्टिंग के लिए भी कोई ऐसा इक्विपमेंट या कोई टेस्ट अवेलेबल नहीं है, केवल ब्लड और यूरिन टेस्ट कराए जाते हैं, सिम्टम्स देखे जाते हैं और सिम्टम्स के हिसाब से ट्रीटमेंट दिया जाता है। सवाल यह है कि ये बीमारी के लिए वल्नरेबल लोग किस उम्र के होते हैं, तो साठ से चालीस साल, चालीस से साठ साल की उम्र के लोग और छोटे बच्चे, कोई भी एज का इंडिविजुअल हो, वो इसमें इस पीड़ा से ग्रसित हो सकता है, ठीक है। और ये जो सिम्टम्स है ना जो हमने देखे, इन सिम्टम्स को कंबाइंडली क्या बोलते हैं, पोस्ट एक्सर्शनल मलाइज, पी ई एम बोलते हैं इन सारे सिम्टम्स को कंबाइंडली, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है, ओके। और सिम्टम्स को ही ट्रीट किया जाता है, इस बीमारी का कोई ट्रीटमेंट अभी अवेलेबल भी नहीं है। नेक्स्ट है, अभी हमने देखो फ्रंट पेज पे देखा नहीं है, फ्रंट पेज पे एक न्यूज़ है, बड़ी हेडिंग है, वो क्या, सलमान रुश्दी, उनको असैसिनेट कर दिया गया, उनको छुरिया मतलब चाकू से मार दिया गया है। तो वो जो चीज़ है वो हुई कैसे, ये पॉसिबल, ये क्या है इसके पीछे की स्टोरी, वो देखें। देखो सलमान रुश्दी वैसे, वैसे तो ब्रिटिश इंडियन हैं, राइटर हैं, जिनको बुकर प्राइज़ भी मिला हुआ है एक नौ, एक बुक के लिए, नाइट्स चिल्ड्रन।
इन्होंने 1988 में एक बुक लिखी थी जिसका नाम है द सैटेनिक वर्सेस। अब ये सैटेनिक वर्सेस जो है इसमें इन्होंने क्या किया, इस्लाम पे कमेंट किया था। अब वो इस्लाम पे कमेंट जो थे वो ऑफेंडेड मैनर में परसीव कर लिए गए इस्लामिक जो लीडर्स थे उनके द्वारा। इसी के चलते 1989 में ईरान के जो रिलीजियस लीडर थे जिसका नाम था आयतुल्लाह खमेनी, उन्होंने अपनी तरफ से फतवा जारी कर दिया रुश्दी के लिए कि इस्लाम की इंसल्ट की इस इंसान ने, इस बुक के जो ये सैटेनिक जो वर्सेस है इसके बेसिस पे, तो बोले इसको असैसिनेट करवा दो, इसको मरवा दो, ठीक है। तो इस चक्कर में अभी पिछले इतने सालों से ये बंदा जान बचा करके और यूएसए में रह रहा था। अब इस बंदे से जब इंटरव्यू हुआ तो इन्होंने ये कहा कि जो चीज़ें मैंने कही है इस बुक के थ्रू, वो बोले करोड़ों शब्दों में से निकाल करके यूँ मान लो वन फोर्थ शब्द ही मैं आपको दे पाया हूँ अभी तक, तो पता नहीं कितना और डिटेल आनी बाहर बाकी है। तो इन्होंने अपनी तरफ से जो कमियां थी वो हाईलाइट की, पर वो फतवा जारी हो ही चुका था। फतवा जारी होने के बाद में इस बुक को बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्शन का सामना भी करना पड़ा था, बुक को जला भी दिया गया था, ठीक है, और देखो बुक को बैन भी कर दिया गया था। इवन आप India की बात देखो, उस टाइम पे राजीव गांधी सरकार चल रही थी, तो राजीव गांधी सरकार ने भी इस बुक को बैन कर दिया था ये कह के कि ये बुक जो है वो रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट कर रही है। और आज कल देखें तो सलमान रुश्दी एक आ, देखोगे कि एक कॉन्फ्रेंस को एड्रेस करने वाले थे, पर वहीं पर अचानक से एक बंदा आता है और छुरे से अटैक कर देता है, इसकी वजह से इनकी हो गई डेथ। नहीं, अभी डेथ नहीं हुई है, सॉरी, ये मेरे मुंह से निकल ही गया, ठीक है। अभी वेंटिलेटर पे है, मैंने अभी चेक किया अपडेट। खैर कोई नहीं, आप इतना ध्यान रख लेना क्या था पूरा इसका फतवा, क्या था क्या नहीं, इसी वजह से स्टैब कर दिया, मतलब छुरे से अटैक कर दिया गया। खैर नेक्स्ट है India चाइना के बीच में ताइवान को लेकर के क्या बातचीत हुई, तो India ने अपनी तरफ से मैसेज कर दिया नंबर वन कि भाई ऐसा एक्शन चाइना ना ले जो कि स्टेटस को को चेंज करे। कि देखो India ने अपनी तरफ से अभी स्टेटमेंट जो रिलीज़ किया है इसमें वन चाइना पॉलिसी का तो नाम नहीं लिया, बाकी India का जो स्टैंड है बोलो वो एकदम क्लियर है, उसमें कोई डाउट वाली चीज़ नहीं है। चाइना जो है वो अपनी एग्रेशन ना दिखाए, स्टेटस को को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। और India और नेटो के बीच में एंगेजमेंट की बात आई तो बोला नेटो के साथ में एंगेजमेंट करने के हिसाब से ये बात कही गई कि हम पिछले कुछ समय से एंगेजमेंट में हैं, ऐसी बात नहीं है लंबे समय से हम एंगेज कर रहे हैं, ठीक है। यही चीज़ें मेन मेन बताई गई है। बाकी श्रीलंका के वाले मुद्दे को भी यहाँ पे क्वेश्चन किया गया था। बेसिकली अरिंदम बागची जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के स्पोक्स पर्सन हैं, उन्होंने जवाब दिए थे। तो बोले श्रीलंका में जिस तरीके से अभी चाइना की वो शिप का आना है उसका क्या सीन चल रहा है। बोले चाइना ने जो एलिगेशन लगाया ना कि श्रीलंका पे दबाव बनाए जा रहे हैं, बोले ऐसा कुछ नहीं है, श्रीलंका सोवरन कंट्री है, अपने हिसाब से अपने डिसीजन ले सकता है। बाकी India ने श्रीलंका की जो इकोनॉमिक सिचुएशन को बिगड़ते हुए देखा तो हमने अभी तक इस साल में 3.8 बिलियन डॉलर्स का सपोर्ट कर दिया है।
फिर हम आ गए इकोनॉमी पेज पे। देखो अभी कुछ दिनों पहले एक न्यूज़ चल रही थी कि ministry of electronics and information technology जो है वो अपनी तरफ से ग्रीवांस अपीलेट कमेटी कॉन्स्टिट्यूट करने वाला है, ठीक है, मिनिस्ट्री जो है करने वाली है। तो इसमें क्या था कि जो सोशल मीडिया कंपनीज हैं वो अगर अपने यूज़र्स की ग्रीवेंसेस को रिड्रेस नहीं करती है या फिर उनके रिड्रेसल से यूज़र खुश नहीं है तो उसके खिलाफ में अपील कर सकता है यूज़र, और वो अपील कहाँ पर होगी? सेंटर्स ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी के पास में। वहाँ पर सवाल जवाब होंगे, फिर बाद में यूज़र के क्वेश्चन आंसर होंगे, यूज़र को सेटिस्फाई किया जाएगा। तो इस चीज़ को लेकर के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ने, इंटरनेट कंपनीज ने अपनी तरफ से ऑब्जेक्शन किया था कि बोले इसकी बजाय तो हम हमारी खुद की सेल्फ रेगुलेशन ही कर लेंगे, आपको बीच में इंटरवीन करने की ज़रूरत क्या है। तो इस मुद्दे को लेकर के जब बातचीत चल रही है ना, तो जो सोशल मीडिया कंपनीज हैं उनके बीच में जो है वो कहीं ना कहीं उलझने फंस रही है। कहीं पर भी ऐसा नहीं हो रहा कि क्लियर कट एक मैकेनिज्म तैयार कर लें कि हाँ जी सेल्फ रेगुलेशन का हम ये स्टैंडर्ड फॉलो करेंगे। बातचीत चल रही है बड़ी बड़ी कंपनियों के बीच में, Google, Facebook, Amazon, Twitter, Amazon तो क्या मतलब ट्विटर जहाँ पर ये हम यूज़ करते हैं, या फिर गूगल, इनके बीच में। और वैसे देखा जाए तो मिनिस्ट्री ने ये प्रपोजल दिया था कि गवर्नमेंट खुद अपॉइंट कर लेगी इस कमेटी को, जो कि सोशल मीडिया कंपनीज पर जो भी कंटेंट शेयर करने वाले इंडिविजुअल है, यूजर्स हैं, उनके कंसर्न्स को एड्रेस कर सके। पर इसी को ऑब्जेक्ट करते हुए ये कंपनियां बोल रही थी कि हम हमारे हिसाब से मैकेनिज्म तैयार कर लेंगे, पर अभी तक इनके बीच में कोई कंसेंसस नहीं आ पाई है। ट्रेड डेफिसिट बढ़ता चला जा रहा है और 30 बिलियन डॉलर तक हो चुका है। इसके पीछे कारण क्या है वो हम समझते हैं। देखो एक तो क्या है कि जब से रशिया यूक्रेन वॉर स्टार्ट हुआ है तो क्रूड ऑयल की प्राइस, कोल की प्राइस, फर्टिलाइज़र की प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ गई। इस वजह से हम क्वांटिटी में तो उतना ही इंपोर्ट कर रहे हैं, बट उसका पैसा जो है वो बढ़ गया। इस वजह से हमारा इंपोर्ट तो बढ़ गया, और इंपोर्ट में इंक्रीमेंट कितना हुआ है, 48.1%, जबकि एक्सपोर्ट भी राइज हुआ है। ऐसी बात नहीं एक्सपोर्ट राइज नहीं हुआ है, बट एक्सपोर्ट में राइज 20.11% है। तो एक्सपोर्ट तो कितने वर्थ का हो रहा है हमारे 157.4 बिलियन डॉलर्स का, और इंपोर्ट हो रहा है 256.4 बिलियन डॉलर्स का। तो डिफरेंस कितना हो गया 99 बिलियन डॉलर्स का, जो कि हमारे ट्रेड डेफिसिट का कारण है। समझ गए? तो यही एक पॉइंट यहाँ पर था। इसके आगे कॉरपोरेट टैक्स शुरुआती चार महीनों में राइज होता हुआ दिखा है। अब आपको क्या करना है, जो समरी है विजन IAS की या किसी भी आपको मिल जाएगी है, ठीक है, जो इकोनॉमिक सर्वे है उसकी समरी, उसमें ये देख लेना कि जो टैक्स का कॉम्पोजिशन है, किस टैक्स से कितना कलेक्शन आता है, कम ज़्यादा सीक्वेंस वाइज, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ India को किससे कितना क्या टैक्स कलेक्ट होता है वो देख लेना, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है, ईरान यूरोपियन यूनियन के प्रपोजल को एक्सेप्ट कर सकता है न्यूक्लियर डील को लेकर के। देखो 2015 में जे O A agreement sign होता है, एक तरफ ईरान, दूसरी तरफ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट पाँच प्लस एक जर्मनी, इन छहों कंट्रीज़ ने मिलकर ईरान के साथ डील की थी। पर डोनाल्ड ट्रंप ने आते ही यूएसए को विड्रॉ कर लिया था, तो वो ट्रीटी जो थी वो नल हो गई। अब ईरान क्या कहता है, पहली चीज़ तो कि ट्रंप जैसे कोई दूसरा प्रेसिडेंट अगर आए और हम न्यूक्लियर डील साइन कर दे और वो विड्रॉ कर जाए, पहले तो बोले ये गारंटी दो कि यूएसए यूनिलैटरली इस तरीके से डील को नलीफाई नहीं करेगा। दूसरी गारंटी ये दो कि जो ईरान पे, जो तेहरान पे सैंक्शंस लगाए हुए हैं इस यूएसए के द्वारा, बोलो उनसे फ्री करो। तो ये दो चीज़ों की डिमांड की जा रही है ईरान के द्वारा। अब देखने वाली बात है न्यूक्लियर डील साइन होती है कि नहीं। अभी मीडिएशन यूरोपियन यूनियन के द्वारा किया जा रहा है। नेक्स्ट है United Nation World Food Food Programme के अंडर में फूड ग्रेन जो है वो हॉर्न ऑफ अफ्रीका में सप्लाई किया जा रहा है। अब हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कौन कौन से कंट्रीज आते हैं वो देखते हैं अपन। ये देखो यहाँ पर हॉर्न ऑफ अफ्रीका में मेजर कंट्रीज कौन कौन से हैं। सोमालिया आ जाता है, इधर इथियोपिया, ये जिबूती है, ये यहाँ पर एरिट्रिया है, ये सूडान, साउथ सूडान और युगांडा और कीनिया, ये आ जाते हैं। और मेजर जो है वो ये चार हैं, ठीक है ना। कौन कौन से हो गए चार? एरिट्रिया, इथियोपिया, सोमालिया, जिबूती। और बाकी यहाँ तक एक्सटेंड करो तो ये आ जाता है, ठीक है। जैसे एक वो नहीं होता राइनो, राइनो का हॉर्न होता है, उस तरीके से ये देख सकते हो आप, ठीक है। तो देखो इस डिस्कशन में इतना ही था। Thank you very much. और ये थोड़ा सा देख लेना, गल्फ ऑफ एडन इधर है, रेड सी इधर है, बाब अल मंदेब यहाँ पर है, ये सारे हैं, ठीक है जी। डिस्कशन यहीं ख़त्म है। Thank you very much.